आज की इस वीडियो में जानेंगे दुनिया के सबसे बड़े गड्ढों के बारे में। इनमें से कई गड्ढे बहुत खतरनाक है, जिन्हें देखकर आपको अपनी आँखों पे यकीन नहीं होगा। ये गड्ढे काफ़ी रहस्यमयी भी है। फिर भी लोग अपनी जान दांव पर लगा करके यहाँ पे आते हैं। बस इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। ग्वाटेमाला सिटी। सन 2007 में लोगों को कुछ अजीब आवाज़ें आने लगी, लेकिन उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि आवाज़ें आ कहाँ से रही है। कुछ दिनों बाद उस शहर के बीचों बीच एक बड़ा सा गड्ढा निकल आया। तब जाके लोगों को समझ में आया कि आवाज़ काय की थी। इतने बड़े गड्ढे के शहर में निकल जाने के कारण दो लोगों की इसमें गिरकर मौत हो गई थी और काफ़ी लोगों के घर खाली करवा दिए गए थे, क्योंकि उन्हें डर था कि ये गड्ढा कहीं और ना फैल जाए। अब तक लोगों को पता नहीं चल पाया कि ये गड्ढा आखिर बना कैसे। Deans blue hole. वैसे तो इस जगह पर काफ़ी रहस्यमयी गड्ढे हैं, लेकिन इनमें से ये गड्ढा बहुत बड़ा और रहस्यमयी है। ये गड्ढा बहामास के एक आइलैंड पर स्थित है। यह गड्ढा यहाँ पर पंद्रह हज़ार सालों से स्थित है। डाइवर्स का कहना है कि जब वो इस गड्ढे के अंदर जाते हैं तो उन्हें तीस मीटर तक पानी एकदम साफ दिखाई देता है। इसकी वजह इसका साफ पानी हो सकता है। आपको लोग यहाँ पे रोज़ मस्ती करते हुए दिखाई दिए जाएँगे, जो कि इसमें ऊंचाई से कूदने से भी नहीं डरते। तीन सौ अठारह मीटर मोटा और 125 मीटर गहरा है। क्या आप इस जगह पे जाना पसंद करोगे? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। मिम्माह सिंकहोल। यह गड्ढा ओमान में स्थित है। इसका पानी नीला और एकदम साफ है, इसलिए लोग यहाँ पे तैरने के लिए जाया करते हैं। इसे दुनिया का सबसे खूबसूरत गड्ढा भी कहा जाता है। सारी सारी नामा। ये वेनेजुएला का सबसे रहस्यमयी गड्ढा है, जो कि जंगल के बीचों बीच बना हुआ है। इस शानदार गड्ढे के अंदर अपना अलग ही वातावरण है, जो शायद ही दुनिया में कहीं और देखने को मिले। इसके अंदर आपको झरने और खतरनाक जानवर देखने को मिल जाएँगे। वैसे लोग यहाँ जाना नहीं चाहते, क्योंकि उनका कहना है कि यहाँ के आसपास के जंगलों में लोगों को ज़िंदा खाने वाले लोग रहते हैं और यहाँ की सबसे नज़दीकी रोड सौ किलोमीटर दूर है। दोस्तों, आपका क्या मानना है, क्या अभी भी ऐसे आदिवासी मौजूद है जो लोगों को ज़िंदा खा जाते हैं? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आइए बात करते हैं नंबर वन गड्ढे की, डोर टू हेल। जब गांव में रहने वाले लोगों ने इसे ढूंढा तो इसमें आग नहीं लगी हुई थी, लेकिन इसमें मैथेन गैस थी, जिसे ख़त्म करने के लिए वैज्ञानिकों ने इसमें आग लगा दी। उन्होंने सोचा था कि बुझ जाएगी, लेकिन ये आज तक नहीं बुझी है, इसलिए लोग इसे देखने आते रहते हैं। उन्होंने इसे नरक का दरवाज़ा नाम दे दिया है। क्या मैं इसका सेकंड पार्ट लेके आऊँ? कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो के नीचे जो सब्सक्राइब बटन है उसे ज़रूर दबाएँ। बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सिलेक्ट करें।